हाय एवरीवन, नॉर्मल डिलीवरी यानी कि जब आपका नाइन्थ मंथ कंप्लीट हो रहा है तो आपको डॉक्टर के पास कब जाना है। बहुत सारे सवाल होते हैं लोगों के मन में, कब पता चलेगा, कैसे पता चलेगा कि मुझे वही वाला पेन आ रहा है, मुझे कब हॉस्पिटल जाना है, ऐसा ना हो रास्ते में बच्चा हो जाए, ऐसा ना हो कि डॉक्टर बोले तुम लेट आई हो, तुम्हारी वजह से बच्चे को दिक्कत हो गई। और पेन आता क्यों है, पेन कहाँ कहाँ होना चाहिए जिससे पता चलता है कि हाँ ये डिलीवरी वाला पेन है। क्योंकि पेन तो पूरे नौ महीने कभी कहीं कभी कहीं चलता ही रहता है, कभी यहाँ दुख रहा है, कभी हड्डी के पास दुख रहा है, कभी थाइज में दुख रहा है, कभी बैक में दुख रहा है। तो ये सारे क्वेश्चन जो आपके हैं आज हम इस वीडियो के थ्रू सॉल्व करेंगे, एंड तक जरूर बने रहिएगा। तो आते हैं नॉर्मल डिलीवरी पे। सबसे पहले तो ये समझिए कि पेन होता क्यों है, पेन क्यों शुरू होता है, पहले क्यों नहीं शुरू होता, नवे महीने में क्यों शुरू होता है। हम डॉक्टर्स जब पढ़ते हैं तो हम इसको बहुत डिटेल में पढ़ते हैं। आपको मैं एक बहुत ही सिंपल तरीके से बताती हूँ। बच्चे का जो ब्रेन है वहाँ से एक सिग्नल जाता है माँ को, माँ की जो आवल है वहाँ से वो सिग्नल वापस से बच्चे के एड्रीनल ग्लैंड पे जाता है। एक ग्लैंड होता है जो कि एक हार्मोन सिक्रेट करता है, कॉर्टिसोल। ये कॉर्टिसोल किडनी के आसपास एक किडनी के आसपास एक ऊपर छोटा सा ग्लैंड होता है, वहां से निकलता है। ये कॉर्टिसोल जाके ट्रिगर करता है कि भाई अब पेन शुरू होना चाहिए। तो सबसे पहले क्या होता है, प्रोजेस्ट्रॉन जो हार्मोन जो आपकी प्रेगनेंसी को मेंटेन कर रहा था, जिसको कि आप पूरे कई बार आपको तीन महीने चार महीने खिलाते हैं जिससे कि आपको पेन ना आए, वो हार्मोन का लेवल गिरना शुरू हो जाता है। जैसे आपको मेंस्ट्रुअल साइकिल आती है उस समय प्रोजेस्ट्रॉन गिरता है, सिमिलरली डिलीवरी के लिए ये दोनों हार्मोन्स प्रोजेस्ट्रॉन और ईस्ट्रोजन, इनका लेवल गिरना जरूरी है, स्पेशली प्रोजेस्ट्रॉन का। तो जैसे ही ये हार्मोनल इंबैलेंस होता है पेन शुरू हो जाता है। अब आप पूछेंगे कि ये पेन कई बार प्रीटर्म लेबर भी होता है, क्योंकि प्रीटर्म लेबर में ये मैकेनिज्म पहले से शुरू हो जाता है। बच्चा ऑलरेडी स्ट्रेस में है और बच्चे को या तो इन्फेक्शन हुआ है, माँ को इन्फेक्शन हुआ है, कोई ना कोई ट्रिगरिंग फैक्टर है जिसकी वजह से बच्चे के जो ग्लैंड, एड्रीनल ग्लैंड है, जहाँ से वो हार्मोन निकलता है, उसने पहले ही वो हार्मोन निकाल दिया। वो हार्मोन निकलते ही सीधे ट्रिगर मिलता है ब्रेन को कि अब पेन शुरू होना चाहिए, और सीधे ही मदर के अंदर भी ट्रिगर जाता है, मदर के अंदर आवल के थ्रू ट्रिगर जाता है और वहाँ से वो हार्मोन्स निकलने शुरू होते हैं। ऑक्सीटोसिन यानी कि सिंटोसिनॉन, जो कि आप बड़ा कॉमनली नाम सुना होगा, डॉक्टर्स आपको इंजेक्शन के रूप में देते हैं जब पेन बढ़ाना होता है। तो ये हार्मोन जैसे ही निकलेगा आपका यूट्रस जो है कॉन्ट्रैक्ट करना शुरू कर देगा।
यूट्रस जब कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो आपको पेन पेट में ही नहीं होगा, आपको बैक में बहुत ज़्यादा पेन होगा, क्योंकि यूट्रस का जो नर्व सप्लाई है जो कि स्पाइनल कॉर्ड से आती है वो यहाँ से लेके नीचे तक रहती है, तो आपको पेन पूरे एरिया में होगा। जब बच्चा बिल्कुल नीचे आ जाएगा, बिल्कुल आपकी हड्डी में घुस जाएगा और ये समझ लो डिलीवरी को कुछ टाइम रह गया या कुछ घंटे रह गए, तब आपको नीचे पॉटी वाले एरिया में पेन होगा और ये पेन आपकी एड़ी तक जाएगा। क्यों? क्योंकि आपकी जो बच्चेदानी का मुंह है सर्विक्स, उसकी जो नर्व सप्लाई है वो पेल्विस वाले एरिया में होती है। तो जैसे मेंस्ट्रुअल पेन होता है, पीरियड वाला पेन होता है, वैसा पेन होना शुरू हो जाएगा। तो जब भी आपको इस तरह के क्रैम्पी मूवमेंट्स आए, नीचे पॉटी का प्रेशर लगने लगे, आपको एड़ी में पेन जाने लगे, इतना पेन आए कि लोअर बैक पीछे जो आपकी सीट बोन है वहाँ पर पेन शुरू हो जाए, आपको पानी आना शुरू हो जाए, तब आप समझ जाओ आपको पेन प्रॉपर डिलीवरी वाले आ रहे हैं। तो ये तो कारण होता है पेन का, ठीक है। अब आते हैं सेम वही क्वेश्चन कि मेरे को कब पता चलेगा कि भाई ये डिलीवरी पेन्स आ रहे हैं, मुझे कब हॉस्पिटल जाना है। तो जो मैंने आपको अभी बताया एग्जैक्टली वही रिपीट होगा। आपको बच्चेदानी में पेन्स आ रहे हैं, कॉन्ट्रैक्शन आ रहे हैं, इतने ज़्यादा और फ्रीक्वेंट कॉन्ट्रैक्शंस हैं कि आपको लग रहा है कि अब मुझे घर नहीं बैठना है क्योंकि आपसे सहन नहीं हो रहा है। एक होता है हल्के हल्की टाइटनिंग हो रही है, वो हल्की हल्की टाइटनिंग तो पूरे नौ महीने चलती है, स्पेशली लास्ट के आठवें नौवें महीने में तो ये फॉल्स पेन्स जिसको हम ब्रैक्सटन हिक्स कॉन्ट्रैक्शंस बोलते हैं, ये तो होते ही हैं, क्योंकि यूट्रस में इतना भारी हो गया यूट्रस, जो यूट्रस इतना छोटा सा सेवन सेंटीमीटर का है वो अब पैंतीस सेंटीमीटर, पाँच गुना ज़्यादा बढ़ चुका है, उसके अंदर पानी है, बच्चा है, बच्चा भी किक मार रहा है, तो बच्चेदानी धीरे धीरे ऐसे ऐसे कॉन्ट्रैक्ट करती है, बट वो आपको सहन हो जाते हैं। जब आपको इतना दर्द हो कि सहन ना हो, जब आपको वो दर्द हर पाँच पाँच मिनट में आने शुरू हो जाए, उसको बोलते हैं प्रॉपर कॉन्ट्रैक्शंस। उसके साथ आपको या तो नीचे से वाइट डिस्चार्ज ज़्यादा होगा, वाटरी डिस्चार्ज होगा, वाइट डिस्चार्ज नहीं, आप तो एकदम पानी की तरह होगा, क्योंकि आपका रास्ता खुलना शुरू हो रहा है। रास्ता खुलना शुरू होता है तो मेम्ब्रेन्स फटने से पहले, आपका वाटर ब्रेक नहीं हुआ है, फटने से पहले आपका जो बच्चेदानी का मुंह है उसके अंदर थोड़ा सिक्रीशंस होते हैं, वो निकलने शुरू हो जाते हैं, तो वाटरी डिस्चार्ज आ रहा है, या फिर एक्चुअल में पानी की थैली फूट गई तो आप खड़े खड़े पूरे गीले हो गए, लेटे लेटे पूरे गीले हो गए, आपके पूरे कपड़े गीले हो गए, आपके पैर पूरे गीले हो गए, पानी का गुब्बारा फूट गया, या फिर आपको हल्का हल्का वाइट डिस्चार्ज के साथ ब्लड भी आ रहा है, उसको हम बोलते हैं शो, एस एच ओ डब्ल्यू, यानी कि बच्चेदानी का मुंह थोड़ा थोड़ा खुलना शुरू हुआ है और वहाँ से जो मेम्ब्रेन्स रप्चर हो रही है, जो सेपरेट हो रही है, वहाँ से छोटी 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 जो ब्लड वेसल्स वो रप्चर हो रहे हैं, तो वहाँ से माइन्यूट्स आपको ब्लड आ रहा है। और आपको पांचवी चीज़, आपको नीचे पॉटी वाला प्रेशर आ रहा है, या फिर बार बार टॉयलेट जाने का मन कर रहा है, यूरिन भी बार बार लग रहा है, बार बार आप बाथरूम जा रही हैं क्योंकि बच्चे का हेड बच्चे का हेड वहाँ प्रेस कर रहा है। तो ये चार पांच साइंस होते हैं जो आपको बताते हैं अब आपको हॉस्पिटल जाना है। एक मेरा वीडियो आप लोगों ने बहुत लाइक करा था, उसको जरूर देखिएगा कि आपको क्या-क्या तैयारी करनी है लास्ट मंथ में डिलीवरी से पहले, क्या-क्या तैयारी करनी कि कभी भी कॉल आ सकती है, कभी भी मुझे जाना पड़ सकता है, आपके बैग में क्या-क्या होना चाहिए, उसको जरूर देखिएगा। अच्छा, नाइन्थ मंथ में कई बार पेशेंट मुझसे पूछते हैं, मैडम मुझे कब पता चलेगा कि ये होने वाला है, क्या ये कल हो जाएगा, क्या ये परसों हो जाएगा?
उससे पहले कि आपको पेन शुरू हो और आप हॉस्पिटल की तरफ जाएं, उससे पहले आपको कुछ अपने आप चीज़ें फील होंगी जो आपको बताएंगी कि हाँ अब मेरा बच्चा फिक्स हो रहा है। एक तो पहली बात, जैसे आपने सुना होगा बहुत सारी दाइयाँ आपको बताती हैं या दादियाँ बताती हैं, नानियाँ बताती हैं, क्योंकि पहले घरों में डिलीवरीज होती थी, दादी नानी डिलीवरी कराते थे। तो जब ये वाला हिस्सा खाली हो जाता है, यानी कि बच्चे ने जगह छोड़ दी है, इसको मैंने कई बार पेशेंट के मुँह से सुना है, बच्चे ने जगह छोड़ दी है। हमारी मेडिकल लैंग्वेज है, हम इसको बोलते हैं लाइटनिंग। लाइटनिंग यानी कि सडनली बच्चा नीचे गया तो ये वाला हिस्सा आपका खाली हो गया। जैसे ये वाला हिस्सा खाली हुआ, आपको ब्रीदिंग प्रॉपर आने लगी। वो जब सांस लेनी थी भर भर के ऐसे ऐसे करके बात कर रही थी, वो आपका ख़त्म हो गया, क्योंकि आपका जो बच्चा ऊपर तक पुश हो रहा था 36 वीक्स पे, वो सडनली नीचे हड्डी में घुस गया। तो जब बच्चे का हेड हड्डी में चला गया तो आपको यहाँ पर थोड़ा आराम मिल गया, तो ये वाला हिस्सा आपका खाली हो गया, जिसको हम बोलते हैं बच्चे ने जगह छोड़ दी। तो इसको बोलते हैं लाइटनिंग, और आपको सांस लेने में थोड़ा सा ये कह रहे कंफर्ट मिलना शुरू हो जाएगा, आपका जो डिस्कम्फर्ट है कम हो जाएगा। सेकेंडली, आपके बच्चे के मूवमेंट्स कम हो जाएंगे, क्योंकि अब बच्चा फिक्स हो गया है तो ज़्यादा हाथ पैर नहीं हिला सकता, अब सिर्फ उसके पैर जो ऊपर है वही हिलेंगे। अब पूरा पूरा बच्चा टर्न नहीं करेगा, करवट नहीं लेगा, पूरा टर्न नहीं करेगा, हाथ भी ज़्यादा नहीं हिला पाएगा, क्योंकि सिर और शोल्डर्स तो नीचे जा रहे हैं, ठीक है। तो बच्चे के मूवमेंट्स कम होंगे, आपको सडनली ऐसा लगेगा मैं सांस प्रॉपर ले पा रही हूँ। तीसरी चीज़, आपका खुद का वेट गेन कम हो जाएगा। शुरू के तीन महीने में एक से डेढ़ किलो वेट बढ़ता है, किसी किसी का कम भी हो जाता है उल्टियों की वजह से। सेकेंड ट्राइमेस्टर में फोर्थ से लेके सेवेंथ मंथ तक, सिक्स मंथ के एंड तक सबसे अच्छा वेट बढ़ता है। सेवेंथ एट्थ नाइन्थ में बच्चे का वेट ज़्यादा बढ़ता है, आपका वेट कम बढ़ता है। बट लास्ट के नाइन्थ मंथ में जब thirty six thirty seven weeks हो गया, तब आपका वेट वैसे भी नहीं बढ़ेगा। उस समय बच्चा कुछ ग्राम बढ़ाता है अपना, और क्योंकि उसको डिलीवरी की तैयारी करनी होती है, ठीक है। इसके बावजूद और क्या साइंस है वो आपको मैंने अभी बता दिए। वाटरी डिस्चार्ज बढ़ जाएगा, आपको बार बार टॉयलेट जाने का मन करेगा, और एक अंदर से अर्ज आएगी कि अब मैं सब कुछ पैक कर लूँ क्योंकि सब कुछ होने वाला है, बहुत जल्दी डिलीवरी होने वाली है, अंदर से अपने आप अर्ज आती है, राइट। तो ये तो हो गए कुछ नौ नवे महीने के साइंस और खुद जो आपको सिम्टम्स पता चलेंगे कि हाँ अब शायद डिलीवरी का टाइम पास आ रहा है। तो अब आपको पता चल गया आपको हॉस्पिटल कब जाना है। अब आपको ये भी पता चल गया कि नॉर्मल साइंस क्या होते हैं, आपको ये भी पता चल गया कि भाई एक्चुअल साइंस क्या होते हैं, जो हल्के फुल्के पेन्स आ रहे हैं, थोड़ा बहुत डिस्चार्ज आ रहा है, वो कुछ नहीं। जब आपको ब्लड दिखेगा या पानी की थैली फूटेगी तब आपको हॉस्पिटल जाना है, या बहुत ज़्यादा पेन आ रहे हैं। अब इसमें डेंजर साइंस क्या है? डेंजर साइंस जब आपको इवन डिलीवरी से पहले यानी कि लेबर पेन से पहले हॉस्पिटल जाना है, ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हो रही है, हल्का सा ब्लड आना नॉर्मल है, पेशेंट डॉक्टर आपको चेक करेगा, विजाइनल चेक करेगा, तो भी मैं कई बार पेशेंट को बोलती हूँ मैंने आज चेक करा है, आपको हल्का सा घर जाके ब्लड आएगा, पर हल्का ब्लीडिंग और ज़्यादा ब्लीडिंग में फ़र्क है। ज़्यादा ब्लीडिंग है दौड़ के हॉस्पिटल जाइए, बच्चा घूम नहीं रहा है, बिल्कुल फील नहीं हो रहा, रात के दो बजे भी हॉस्पिटल जाइए, वो डेंजर साइन है। आपको फिट्स जैसा आ रहा है, आपकी आंखों के सामने लाइट्स फ्लैश हो रही है, इसका मतलब आपको कन्वर्जन आने वाले हैं, इसका मतलब आपको एक्लेम्पसिया होने वाला है, आप फ़ौरन जाइए। आपको हेडेक हो रहा है, वो बीपी बढ़ने का निशानी है, आप घर में तो बीपी नाप नहीं सकते, आप फ़ौरन हॉस्पिटल जाइए। बहुत दिनों से पेन आ रहा है और आप उसको इग्नोर कर रही हैं, आप फ़ौरन हॉस्पिटल जाइए, क्या चक्कर है, कुछ तो गड़बड़ है। या फिर आपको नीचे से जो पानी आ रहा है उसमें हरा हरा रंग दिख रहा है, कुछ भी एबनॉर्मल लग रहा है, आपको स्मेल आ रही है उस पानी में से जो आ रहा है, वाइटिश नहीं आ रहा, येलोइश आ रहा है, ग्रीनिश आ रहा है, आप फ़ौरन हॉस्पिटल जाइए। डेंजर साइंस है जिसमें बच्चा खराब हो सकता है। डिलीवरी के बाद ज़्यादातर सबको सही जाता है, भगवान करे सबको सही जाए, बट कुछ डेंजर साइंस ऐसे होते हैं जो कि आपको पता होने चाहिए। या तो ब्लीडिंग ज़्यादा हो जाएगी तो डॉक्टर डेफिनेटली पैनिक करेंगे, क्योंकि ब्लीडिंग ज़्यादा होने के बहुत सारे कारण होते हैं। या तो नीचे कुछ फट गया है, टीयर हो गया है, आपका कोई ब्लड वेसल फट गया है, या फिर आपका यूट्रस कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर रहा। मेन कारण यूट्रस अपने आप कॉन्ट्रैक्ट करके ब्लीडिंग रोकता है। अगर यूट्रस कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर रहा है तो डॉक्टर बहुत सारे तरीकों से उसको कॉन्ट्रैक्ट करने की कोशिश करते हैं, इसको बोलते हैं हम पीपीएच, पोस्टपार्टम हेमरेज। या फिर अगर बच्चा रोया नहीं, ऐसे में बच्चों के डॉक्टर का रोल आता है, क्योंकि बच्चे का रोना बहुत जरूरी है। बहुत सी माएँ मेरे को पूछती है बच्चा इतना क्यों रो रहा है, क्यों परेशान है? अरे बच्चा रो रहा है, गला साफ कर रहा है, अपने अंदर का गंदा पानी निकाल रहा है, तो रोना तो अच्छा साइन है। नहीं रोता है तो हमारी हार्ट बीट बढ़ जाती है कि भाई बच्चे को क्या हो गया। तो ये कुछ डेंजर साइंस है। या फिर अगर आपको फीवर आ रहा है, अगर आप डिलीवरी के बाद घर जा चुकी हैं, आपको बुखार आ रहा है, आपके ब्रेस्ट में दूध बढ़ रहा है, ब्रेस्ट हार्ड हो रही है, ऐसा लग रहा है ब्रेस्ट के अंदर बहुत ज़्यादा गांठें जैसी बन गई है, आप फ़ौरन डॉक्टर के पास जाइए। कभी-कभी ब्रेस्ट में भी एब्सेस बन जाती है, जिसका पूरा वीडियो मैं यूट्यूब पे डाल चुकी हूँ कि ब्रेस्ट एब्सेस को हम कैसे ट्रीट करते हैं और आपको कैसे पता चलेगा कि ब्रेस्ट में पस पड़ गया है, रस्सी पड़ गई है। ठीक है, तो I hope आज का वीडियो आपके लिए नॉलेजेबल रहा होगा, आपको जानकारी अच्छी मिली होगी। पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मेरे से कंसल्ट करने के लिए आपके पास दो ऑप्शंस हैं। पहली बात तो मेरे को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से फॉलो कर सकते हैं आप, सारी रील्स वहाँ जाती है, शॉर्ट वीडियोस जाते हैं। और मेरे से कंसल्ट करने के लिए इस नंबर पे व्हाट्सएप करें, कॉल ना करें, या मेरी वेबसाइट पे जाके डायरेक्टली कंसल्टेशन बुक करा सकते हैं। Thank you very much. जल्दी मिलेंगे नए वीडियो के साथ।